एनर्सी होगा जिसका नाम एनर्सी में नहीं आएगा उनको हम लोग बांगलाडेश तक ठक्का मार मार के हमको भगाना परेगा यही हमारा नीती होगा पहले सब लोगों को एनर्सी बनने का समय सब लोगों को अपना पक्स राखने का सुभिधा मिलेगा कानुनन पूरा जतना भी प्रोसेस करना है सब प्रोसेस किया जाएगा अंत में अगर आप अपने आपको प्रूव नहीं कर सकते हो कि मैं भारत का नागरीक हूँ तब आपको कानुन का रास्ता से ही हम धक्का मार मार के बंगलाडेश भेज़ दोगा असाम में कितना सफल प्रोसेस कंप्लीड हो शुका है सोधा लाख लोगों को हमने आइडेंटिफाई किया हूँ अभी हम सुप्रीम कोर्ट से और रिक्वेस किया हूँ को कि हमको और एक बार करने दीजिए सिमान में हमको और 20% सेंपल से करने दीजिए पहला सरन में हमने सोधा लाख लोगों को आइडेंटिफाई किया जो प्रठम दिश्ती में भार्तिय नागरी नहीं है अगर सुप्रीम कोर्ट से हमें दूसरा रिवीजन का अनुमती मिल जाते है तब ओ संखा और बाहेगा अभी तक जो संखा हुआ है पहला सरन का अनर्सी से ये लगभग सोधा लाख और पुनहर लाख का बीच में है एक बड़ा इंपोर्टेंट सवाल है जैसे आप डेमग्राफिक चेंज की बात कर रहे हैं यानि बंगला देश रहंगिया के लोग यहां पर है अधिवासी संक्या घट रही है तो जो बंगला देशी है जो वोटर लिस्ट में है उनकों कैसे रोकेंगे वोटर लिस्ट में कप से हैं आप वोटर लिस्ट में दो हजार सब्वीस में हैं दो हजार एकिस में हैं उसका पहले आपका नाम कहां था अगर आप भारत का नागरिक है आपका उमर सलिस साल है दो 2021 में आपका नाम जारखन में है, 2021 में आपका नाम जारखन में है, इसका पहले नाम कहा थे, ओही पुरा खेल है, हम लोग 2001 से भोटार लीस का जाज करोंगा, बाई ये बंदा का यहां नाम नहीं था, से में नाम है, से में नहीं था, सोधा में है, सोधा में नहीं था, 21 में है, पहले आप कहा था, अगर वो पता देते है कि पहले मेरा नाम बिहार में था, पहले मेरा नाम बेंगॉल में था, पहले मेरा नाम असाम में था, मेरा नाम देली में था, तब ठीक है, कोई आपती नहीं, लेकिन अगर डिखा नहीं सकता है कि पहले हमारा नाम कहा है, तब तो प तो यह बहुत scientific process है और यह process को सुप्रीम कोट मोहर लगा के रखा हुआ है इसमें किसी का trust नहीं होते है और जैसे जो भी नया लोग भोटा लिस्ट में आया है खाली ओही लोगों को जांस किया जाएगा जो जारखान का अधी बासी है मुल बासी है उनको जाज भी नहीं किया जाएगा किसा वे उनका नाम तो लिस्ट में अल्रेडि पिता माता का दिन से है तो उनको जाज नहीं होता है किसका जाज होता है जिसका नाम पहला बार और उठरा साल में भी जो जिसका नाम पहला बार आता है उनका जाज नहीं होता है किसले उनका पिटा मता का नाम होगा लेकिन जो परिबार का नाम पहला बार आया है जैसे आप पाकोर में जाए बहुत सारा परिबार का नाम पहला बार भोटा लिस्ट में आते है जो बेक्ट करके बताईए कि आप पहले कहा थे तो यह परी scientific process है और आप एतना मुश्कु बताईए मैंने ओडिन पाकूर में गिया था पहले उहां में हिंदू विधायक होते थे अभी हिंदू लोग contest भी करने के लिए दरता है अभी बासी लोग भी contest नहीं करता है पूछने से बोलता है नेने संखा परिवर्टन हो गिया भाई कैसे परिवर्टन हो गिया ये तो कोई तो बताना परेगा न तो ये high court जेमेम सरकार को पूछ रहा है जेमेम सरकार उत्तर नहीं दे रहा है इसका कारण सबसे ज़्यादा सती किसका हो रहे है आज पूरा जारखान में 2021 का अगर समिक निकालेगा जंगनना आदिवासी का संक्खा और कम हो गए तो इसलिए जेमेम को घुसपेथिओ का समयस्पेश्या से भागना नहीं सैए आप घुसपेथिओ का भोटो का लालस में अगर आप राजनिती करेगा जार्खान का अधिबासी और मुलबासियों का कभी भी अक्सा नहीं होगा हम लोग माइनोरोटी बनते जाओंगा